आप लोगों का स्वागत है और आज दोस्तों में आप लोगों को टॉप रीजन्स बताने वाला हूँ जिस वज़े से आप रियल मी 5S को जाके पर्चेस कर सकते हैं अगर आपने अपना माइंड बना दिया है और या फिर अगर आप कन्फ्यूज देगे रियल मी 5S पर्चेस करना चाहिए नहीं करना चाहिए तो ये वीडियो आप देखना इस वीडियो में आप लोगों की सारी डाउट यहाँ पर क्लियर कर दूँगा वैसे रियल मी दोस्तों हमें पता है इंडिया की ही नहीं पुरे वर्ल्ड की ये वन अब दा फास्टेस्ट ग्रोइंग स्मार्टफोन कंपनी है जो बहुत तीजी सा आगे बढ़ रही है काफी एग्रेसिव प्राइस पर अपने फोन्स को लाउंच करी है रियल मी 5S आपको दो वेरिंट्स में मिलता है जो बेस है वो 464 है दस हजार का है और एक 4128 मिलता है वो सिफ 11,000 का है तो 11,000 में 128 जबी के आपको स्टोरेच मिलती है 29 निवेंबर कल इसका सेल है तो कल आप जाके इसको ज़रू से पर्चेस करना लिंक में आपको अपने डिस्क्शन में दे द दे वाखना है वाला हूँ इसी वीडियो में आपको कुछ नहीं करना है हमेशिक की तरह सिर्फ एक ही कमेंट करना है इस वीडियो के नीचे दो नहीं करना है आप डिस्क्व्रात हो जाएगगे सिर्फ एक कमेंट करना है मैं बहुत जल्दी अपने टेक-news में दो वीनर को select करूँगा और उनको ये वाले स्मार्टफून देने वाला हूँ जिना तो जाए एक कमेंट इस वीडियो के नीचे करिए और गिवब में पार्टिसिपेट कर लिजे आप सबसे पहला जो रीजन है जो परसनली मुझे भी पसना आया है और वो है यहाँ पर इसका मैसिफ डिस् इंच के आपको यहाँ पर एक डिस्पेट मिलती है वाटर रॉक नौच सामने आई पिस डिस्प्लेइ एच्डी प्लस किये और साथ में गुरिल इगलास 3 प्लस की आपको प्रडेक्शन भी देखने को मिलती है अगर रियल में 3 से कंपार करेंगो तो इसमें आपको डिस्प की नेच में आपको काफी बड़ी डिस्पेट मिलती है आपका जो वीडियो वीविंग एक्स्पीजियंस होगा गेम खेल रहे है जो भी आप टास्क कर रहे है इस डिस्प्लेइ में आपको बिल्कुल भी प्राब्लम नहीं होगी वैसे दोस्तों उसके अलावा इसमें आपक आपको बहुत अच्छा चलेगा यह और प्लस दोस्तों ज्यादा हीटिंग इश्यू हुई है मैंने इसमें वैसे इसमें क्या बहुत सारे स्टेंगे 665 वाले प्रोसेसर वाले फोन में गेम केलाओ मुझे वहाँ पर कोई हीटिंग इश्यू भी आपको नहीं मिलेगा तो 5000 दोस्तों अगर आप यह फोन लेते अगर आप वीडियो देखते गेम खेलते दिन बड़ तो चलेगा ही और दूसरा दिन भी आपको चलेगा जो बैटरी बैकप के मामले में आपको यह फोन काफी बड़िया मिलता है उसके बाद यहाँ पर आते हैं में मुद्धे पर वो है इसका कैमरा पीछे वैसे आपको क्वार्ट केमरे का सैटप मिलता है प्रामेरी 48 मेगा पिसल का है सैमसंग सेंसर है और साथ में आप 1.8 का पर चले अच्छी बात है कि आप यहाँ पर 4K वीडियो शूट कर सकते है औ और Full HD में आपको उसमें EIS मिलता है जो अच्छी बात है नाइट स्केप अगरा मिलता है और आपको 248 पिस पर स्लो मोशन मिलता है वीडियो 720 पी पर और उसके लावा बहुत सारे और भी फीचर्स मिलते है उसके अलावा दूसतों 8 मेगा पिसल का अल्ट्रावाइट सेंसर ह लेकिन थोड़ा बहुत आप देखेंगे डीटेल में मुझे आपर कुछ खास फरक नहीं है लेकिन कलर्स में अगर आप देखते तो रियल्मी 5S के कलर्स थोड़े यहाँ पर पंची है थोड़े से बेटर मुझे लगे थे जब मैंने मोबाइल में भी देखा कंप्यूटर म और साथ में EIS भी मिलता है जो अच्छी बात है जो पहले रियल्मी ने नहीं दिया था इस बार रियल्मी ने EIS भी प्रोवाइट किया है और साथ में आपको यहाँ पर भी अच्छी कासे फोटोस वगेरा मिलते है पोट्रेश शोट्स भी काफी बढ़िया निकल कर आते है तो सेल्फी भी दोस्तों उसकी बढ़िया है तो कैमेरा दोस्तों 10,000 की रिजमी इसका बहुत ही कमाल का है वो आपको बिल्कुल भी निराश नहीं करेगा अब दोस्तों फाइनल है यहाँ पर जाते जाते हम कैसे मिस कर सकते है रियल्मी 5S का एकदम से यूनीक डिजाइन व है कि रियल्मी 1 में था आपको याद होगा रियल्मी 1 में आपको रेट कलर मिलाता और यहाँ पर इसमें भी आप देखेंगे डाइमंड एफेक्ट हो ही 3D आपको यहाँ पर बैक मिलता है और यह कलर बहुत ही यूनीक है तो अगर आप रियल्मी 5S लेते तो मैं रेक्मेंट करता हूँ यह Crystal Red वाला ही लेना जो बहुत जादा प्रेमियम लगता है वैसे Crystal Blue और Crystal Purple भी मिलता है लेकिन यह बहुत ही कमाल का लगता है तो डिजाइन इसकी बहुत प्रेमियम है 10,000 के रेंज में बहुत बेस्ट लोकिंग स्मार्टफोन मैं इसको यहाँ पर बोल सकता और फीचर्स जो मने आपको यहाँ पर इस वीडियो में बताया कैमरा इसका काफी इंप्रेसिव है आपको मैसिफ बैटरी मिलती है बडियास आपको यहाँ पर डिस्पे मिलता है प्रोसेसर भी डीसेंट है और साथ में जो डिजाइन है वो एकदम टॉप लेवल किये इतना